जै मातादी कैसे हैं मेरे प्यारे मित्रों मैं हूँ आपका दोज्फ मनीश आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हो आपके अपने चैनल बरीर negotiated means मेरे प्यारे मित्रों क्या आपका नाम d नाम से शूरू होता है यदि हान तो अबर से देखे इस वीडियो को डी नाम वाले लोग प्यार के मामले में बहुत ही इमोशनल और लविंग होते हैं ये जब भी किसी को प्यार करते हैं तो वो अपने दिलों की गहराई तक चाकर प्यार करते हैं दोस्तों ये प्यार के पती वफादार और बहुत ही इमोशनल होते हैं साथी साथ बहुत जल्दी इन्हें रोना भी आ जाता है दोस्तों क्योंकि ये बहुत इमानदार होते हैं इसलिए जरुवत पढ़ने से पहले ही अपने पार्टनर की जरुवतों का भी ध्यान रखते हैं प्यार में इन्हें व्यर्थ दिखावा पसंद नहीं होता जैसे कि अन परिस्तियों के सामने जुकना पसंद नहीं करते हैं दोस्तों क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है जब डीर नाम के अक्षर से शुरू होने वाले व्यक्ति थोड़े से अकडू भी हो जाते हैं हाला कि इनका खुद पर नेंतन काफी अच्छा होता है परन्तु फिर भी ये अपने आगे कभी-कभी विश्वास खोबी देते हैं ये अपना हर काम पूरे विश्वास के साथ भी करते हैं इनकी सबसे खास बात यह होती है कि ये हर प्रिस्तिती में खुद को डाल कर सफलता प्राप्त कर लेते हैं मेरे प्यारे मित्रों डी नाम से शुरू होने वाले सभाव से थोड़े जिद्दी और कई बार मेहनत के लिए प्रतीव अरवा भी होते हैं पर अक्सर ऐसा नहीं होता और अपनी मंजिल को बहुत पा लेते हैं इसे ही कहते हैं कि हिंग लगेन फिट किरी रंग भी चुखा इसलिए दोस्तों डी अक्षर के लोगों के उपर ये कहवत बिल्कुल फिट बैठती है वे खुद तो देखने में खुबसूरत होते ही हैं साथी साथ अपनी पसंद को भी वे खुबसूरती के साथ चुनते हैं यह अगर सर्फ, मेड, परसन कहा जाए तो गलत नहीं कहा जा सक जब तक कि एक बार किसी पर भरुशा कर लेते हैं तो वे हमेशा उस पर कायम रहते हैं यदि वे इस भरुशे को हासिल करने में कामियाब हो जाएं हाला कि एक बार इनका भरुशा तोड़ने के बाद आप लाख कोशिशों के बाद भी इनके नजदीक नहीं जा पाएंगे दोस्तों बाहर से चाहिए कितने भी कठोर क्यों ना हो लेकिन दिल के बड़े ही मासूम होते हैं और नर्म दिल के होते हैं ये अन्य लोगों की भाती कुछ खास बात में खासियत रखते हैं जैसे हर अक्षर के व्यक्ति खासियत रखते हैं दोस्तों आपको पता नहीं होगा कि ये कई बार प्यार को लेकर अधिक जिद्ध हो जाती है जो इन्हें पसंद होता है उसे पाने के रिए ये कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं दोस्तों रिष्टों के मामले में इन पर आप आसानी से विश्वास कर सकते हैं प्यार में पड़ जाने के बाद D-Nam वाले लोग सभाव से बहुत ही ज़ादा केरिंग होते हैं दोस्तों, अपने साथ अपने पार्टनर का भी ख्याल ये अवश्य ही रखते हैं दोस्तों, D-Nam वाले लोग किसी की सहायता के बिना काम करना पसंद करते हैं अता इन्हें काम्यावी का श्रे किसी अन्य व्यक्ति को देना पसंद नहीं होता चाहे वह टीम वर्की ही क्यों नहीं हो इस मामने में ये थोड़े से यहां पर अलग किस्म के लोग होते हैं डी नाम के लोगों के लाइफ में प्यार शब्द और रिस्ते का महत्व बहुत जादा होता है इसलिए इन्हें धोखा देना नहीं आता प्यारे मित्रो यदि आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप अपने चैनल के साथ जुड़े रहें और डी नाम की जानकारी आपको और अधिक मिलती रहेगी आप आगे भी देखते रहिएगा आपके अपने चैनल को बरेली एस्टो जोतिश हम फिर मिलेंगे अगरे वीडियो में तब तक के लिए जै माता दी